नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं अमीश देवगन। रात के समय नौ बजने को हैं और आप देख रहे हैं CNBC Awaaz पे टक्कर का आज का एडिशन। आम आदमी पार्टी के विधायक अमानतुल्लाह खान को आज ईडी ने अरेस्ट कर लिया, गिरफ्तार कर लिया। अमानतुल्लाह खान पर आरोप है कि उन्होंने दिल्ली वक्फ बोर्ड में दर्जनों अवैध भर्ती करवाई, इतना ही नहीं फंड का दुरुपयोग भी किया। लेकिन आम आदमी पार्टी आम आदमी पार्टी विधायक की गिरफ्तारी होते ही उनकी पार्टी यानी आम आदमी पार्टी ने बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। पार्टी ने कहा कि बीजेपी आम आदमी पार्टी को समाप्त करना चाहती है। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि क्या सियासत के बहाने भ्रष्टाचार को छुपाने की कोशिश हो रही है? आज इसी मुद्दे पर होगी जोरदार टक्कर। और आईसी 814 को लेकर जो वेब सीरीज बनी है उसको लेकर बड़ा विरोध हो रहा है। नेटफ्लिक्स के कंटेंट हेड को भी भारत की सरकार ने तलब कर लिया है, यानी आईएनबी मिनिस्ट्री ने तलब कर लिया है। उसके क्या मायने हैं? आज इन दोनों मुद्दों के ऊपर एक बड़ी टक्कर।
This is not the way investigation happens.
Khan साहब ये नहीं आप ऑपरेट करो आप Investigate.
हम लोग वारंट लेके आए हैं। Please cooperate.
करीब चार घंटे की छापेमारी और पूछताछ के बाद ईडी ने आम आदमी पार्टी के नेता और विधायक अमानतुल्लाह खां को अरेस्ट कर लिया। ये गिरफ्तारी दिल्ली वक्फ बोर्ड से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग केस में हुई है।
वक्फ बोर्ड के नाम पर सिर्फ इनका मकसद मुझे गिरफ्तार करना है। सिर्फ इनका मकसद है कि हम लोगों को तोड़ना और हमारी पार्टी को तोड़ना।
अमानतुल्लाह खां पर आरोप है कि उन्होंने 32 लोगों की अवैध तरीके से दिल्ली वक्फ बोर्ड में भर्ती करवाई और साथ ही फंड का गलत इस्तेमाल भी किया। लेकिन आम आदमी पार्टी आरोप लगा रही है कि यह गिरफ्तारी एक साजिश के तहत हुई है।
पूरी तरह से गलत है। 2016 का मामला फर्जी मामला बनाया गया, गिरफ्तार करके जेल में डालो, आम आदमी पार्टी को खत्म करो, यही लक्ष्य है मोदी जी का।
अमानतुल्लाह खान जी के खिलाफ बहुत ही संगीन आरोप हैं। वो पैसा जो वक्फ बोर्ड के लिए, जो समाज के जन कल्याण के लिए लगना था, उस पैसे का गबन करा, उस पैसे का मिसयूज करा। आम आदमी पार्टी की पुरानी आदत है त्राहिमाम त्राहिमाम कर कर लोगों को भ्रमित कर रहे हैं।
एक वीडियो आई है जिसमें उनकी सास वहीं लेटी हुई है, कैंसर से पीड़ित है और शर्म नहीं आती है भारतीय जनता पार्टी को। इनको कितनी बार तो कोर्ट ने लताड़ दिया।
आम आदमी पार्टी टोटल का टोटल अपराधियों से घिरा हुआ है। अगर अमानुल्लाह अमानतुल्लाह को, वहाँ के विधायक को, अगर उसके ऊपर कोई चार्ज है तो कोर्ट में उसका फैसला हो।
हालाँकि आज आम आदमी पार्टी के लिए दो राहत भरी खबर भी आई। दिल्ली शराब घोटाला में मनीष सिसोदिया और के कविता के बाद आम आदमी पार्टी के पूर्व कम्युनिकेशन इंचार्ज विजय नायर को भी सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिल गई। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने राज्यसभा सांसद स्वाति मालीवाल से मारपीट मामले में केजरीवाल के निजी सचिव रहे विभव कुमार को जमानत दे दी। लेकिन आज सबसे बड़ा सवाल है कि क्या करप्शन का चौतरफा जाल आम आदमी पार्टी पर भारी पड़ रहा है? आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस।
तो वक्त है सुप्रसिद्ध विश्लेषण का, आम आदमी पार्टी पर भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार वाले आरोप पत्र का विश्लेषण। मनीष सिसोदिया जाना माना नाम है, पूर्व मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री हैं, शराब घोटाले में सत्रह महीने जेल में रहे, आम आदमी की आम आदमी पार्टी की साख पर बट्टा लगा। शराब घोटाले में सत्रह महीने जेल में रहे, शिक्षा क्रांति का दावा, लेकिन शराब घोटाले का दाग लग गया। अरविंद केजरीवाल मुख्यमंत्री हैं सूबे के, शराब घोटाले में जेल में है, गर्मी में दिल्ली पानी को तरसी, बरसात में दिल्ली दरिया बनी, लोगों की जान चली गई, जेल से सरकार चलाने पर जमकर आलोचना हुई। अमानतुल्लाह खान वक्फ में मनमानी का दावा मजबूत हुआ, वक्फ में भ्रष्टाचार के आरोप में गिरफ्तार इस समय हो गए हैं, यह बड़ी खबर है। विभव कुमार स्वाति मालीवाल से मारपीट में 100 दिन से ज्यादा जेल में रहे, विपक्ष ने महिला विरोधी पार्टी का तमगा चिपका दिया आम आदमी पार्टी पर। सत्येंद्र जैन मनी लॉन्ड्रिंग मामले में मई 2022 से जेल में है, जेल में जाने वाले आम आदमी पार्टी के पहले मंत्री बने। इसी केस में आप पर भ्रष्टाचार के, इसी केस से आम आदमी पार्टी पर भ्रष्टाचार के आरोप लगने शुरू हुए। और अब बड़ा सवाल है, क्या बेल से धुल जाएँगे आम आदमी पार्टी के दाग? क्योंकि बार बार बेल बेल चिल्लाया जा रहा है, क्या उससे दाग धुल जाएँगे? मेरे साथ डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी हैं, मेरे साथ प्रियंका कक्कर जुड़ रही हैं आम आदमी पार्टी की। Sudhanshu Trivedi member of parliament है राज्यसभा के और प्रवक्ता है। रोहित अग्रवाल है प्रवक्ता आरएलडी के। डॉक्टर अनुराग भदौरिया मेरे साथ समाजवादी पार्टी के जुड़ेंगे। आप तमाम लोगों का अभिनंदन है। सुधांशु त्रिवेदी, आम आदमी पार्टी के कुछ नेताओं को बेल मिली है और एक नेता जेल में चला गया है, यानी आम आदमी पार्टी कह रही है कि उनकी पार्टी को आप लोग समाप्त करना चाहते हैं। 60 सेकंड का वक्त आपके पास है, क्यों आम आदमी पार्टी के आरोप को जस्टिफ-, वो जस्टिफाइड ना माने जाए? क्योंकि आपका टारगेट तो आम आदमी पार्टी है ही।
देखिए, आम आदमी पार्टी एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी है जिसमें आपराधिक और भ्रष्टाचार के आरोपों की जो विविधता आपको देखने को मिलेगी किसी दूसरी पार्टी में नहीं मिलेगी। मतलब यहाँ समझिए, फर्जी डिग्री के लिए भी तोमर साहब हटाए जा चुके, जो इन्होंने ही हटाया। अभी इन्होंने पंजाब में सरकार बनते ही एक हफ्ते में अपने ही आदमी को हटाया था। शराब घोटाले को लेके अलग इनके मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री जेल में थे, मुख्यमंत्री जी अभी भी जेल में हैं। तो स्वास्थ्य वाले घोटाले को लेके, मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर वो हैं।
अब समझिए वक्फ बोर्ड में भर्ती घोटाले पर ये हैं और अपनी पत्नी को कुत्ते से कटवाने जैसे विचित्र आरोप भी इनके नेताओं पे लग चुके हैं।
जी।
तो मुझे लगता है विचित्र आरोपों की जो विविधता आम आदमी पार्टी में देखी जाती है वो भारत की राजनीति में अतुलनीय है, अद्भुत है। और ये वो जो नई राजनीति का दावा करके आए थे, ये उसका चरित्र चित्रण सार्वजनिक रूप से पूरे देश के सामने स्पष्ट हो जाता है। और अंत में पुनः मैं ये बात कह दूं साहब, ये वही पार्टी है जो कहती थी आरोप लगते ही इस्तीफा देना चाहिए, आज जेल में जाने पे कहते हैं हम बेकसूर हैं। और आज जेल से सरकार चलाने वाले भारत के एकमेव मुख्यमंत्री हैं। अर्थात नई राजनीति कितनी विचित्र, विद्रूप और जनता के लिए धोखे की हो सकती है, वो आम आदमी पार्टी का कैरेक्टर उसमें पूरी तरीके से साफ-साफ दिखाई पड़ता है। और अंत में एक और बात कह दूं साहब, अपनी देखिए महिलाओं पे अत्याचार की बात तो अलग है, पर मुख्यमंत्री आवास में अपनी ही पार्टी की सांसद की पिटाई का, आप वरिष्ठ पत्रकार हैं, आपका लंबा अनुभव है अमीश जी, और जितने लोग पैनल में बैठे, जरा मुझे कोई एक उदाहरण बता दें।
ठीक है।
विपक्षी दलों के सांसदों ने आरोप लगाया कि मेरे साथ दुर्व्यवहार हुआ है, पर आपकी पार्टी की सांसद का मुख्यमंत्री आवास में पिटाई का आरोप मेरे ख्याल से भारत की 78-77 वर्ष की राजनीति में इसका कोई सानी देखने को नहीं मिले।
जी, मैं प्रियंका कक्कड़ का रुख करता हूं। प्रियंका कक्कड़, गिरिराज सिंह केंद्रीय मंत्री, आम आदमी पार्टी, पार्टी टोटल अपराधियों की पार्टी है, उससे घिरी हुई है। अगर अमानतुल्लाह खान पर कोई चार्ज है तो कोर्ट इसका फैसला करेगा। बांसुरी स्वराज, सांसद भारतीय जनता पार्टी की, अमानतुल्लाह खान के खिलाफ बहुत ही संगीन आरोप है। जो पैसा वक्फ बोर्ड के लिए, समाज के जन कल्याण के लिए लगना था, उसका बेजा और गलत इस्तेमाल किया गया है। ये आम आदमी पार्टी की पुरानी आदत है, वो त्राहिमाम त्राहिमाम अननेसेसरी करते हैं। आप शोर मचा रहे हैं, लेकिन वक्फ का पैसा गबन करा है अमानतुल्लाह खान ने, गलत कामों पे लगाया है, ऐसा आरोप लग रहा है।
आ, सभी को नमस्ते अमीश जी। अमीश जी, आपको देखना होगा कि बहुत झूठी पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, बेशर्म बेशर्मों की पार्टी है, ऊपर से नीचे तक भ्रष्टाचार में डूबी है। बृजभूषण जिस पार्टी के हैं वो महिला सुरक्षा की बात करती है, करप्शन की बात करते हैं, जो इलेक्टोरल बॉन्ड लेके आए जिसको सुप्रीम कोर्ट ने असंवैधानिक घोषित किया। और इतना ही नहीं, उस टाइम के जो आरबीआई गवर्नर थे उर्जित पटेल जी, उन्होंने बकायदा लिखा कि मनी इलेक्टोरल बॉन्ड से मनी लॉन्ड्रिंग का एक जरिया बढ़ेगा। पर सुधांशु जी की पार्टी को तो वही करना था, लेके आए एक्सटॉर्शन डिपार्टमेंट से एक्सटॉर्शन करवानी थी इलेक्टोरल बॉन्ड द्वारा, इसलिए लेके आए वो चेतावनी के बावजूद। अब डिक्लेयर हो गया अनकॉन्स्टिट्यूशनल। ऐसे ही अभी सुधांशु जी बात कर रहे थे, इन्होंने हमारे ऊपर सिर्फ आरोप लगाए हैं। ट्रेजेडी ये है कि टाइम लग जाता है कोर्ट में और हम सारे आरोपों में बरी हो जाते हैं। इनके ऊपर तो जांच ही नहीं होती। दिल्ली पुलिस कह कह के चिल्ला चिल्ला के बोल गई कोर्ट में अंदर कि बृजभूषण के खिलाफ तथ्य हैं, कोई जांच नहीं हुई, कोई अरेस्ट नहीं हुआ। इलेक्टोरल बॉन्ड में सब बता रहे हैं शरत रेड्डी ने 60 करोड़ इनको दिया, इनके कान पे जू भी नहीं रेंग रही, कोई कोई टेस्ट नहीं होगा। राम मंदिर में राम मंदिर के निर्माण में बताया जा रहा है कि लाखों करोड़ों का गबन हुआ, उस पर कोई जांच नहीं हो रही। इनकी सारी एजेंसीज इनके अंडर है। अब आ जाते हैं अमानत जी की बात पे। अमानत जी जो केस पहले एसीबी ने उठाया, फिर उसी केस को नया कपड़ा पहना दिया उन्हीं एविडेंस के साथ सीबीआई ने, और अब ईडी हेडलाइन मैनेजमेंट कर रही है क्योंकि आम आदमी पार्टी के सारे नेता बाहर आ रहे हैं, सारा इनका शराब घोटाला ध्वस्त हो चुका है, तो एक नया आरोप लगा रहे हैं।
लेकिन लेकिन आपने ए, ए, एक प्रियंका प्रियंका कक्कड़ प्रियंका कक्कड़ आपने एक पॉइंट बोला कि हमारे नेता बरी हो जाते हैं।
और इसमें सुनिए, ये
कौन से ऐसे आरोप से आपके नेता बरी हुए हैं? फॉर एग्जांपल क्या सत्येंद्र जैन बरी हो चुके हैं, मनीष सिसोदिया बरी हो चुके हैं, अरविंद केजरीवाल बरी बरी हो चुके हैं? कौन कौन से नेता बरी हुए हैं, कौन कौन से आरोपों में बरी हुए हैं, इसकी जानकारी दीजिए।
मैं आपको, आप, आपने मेरे से जो क्वेश्चन, आपने, आपने जो मुझसे क्वेश्चन मैं दे रही हूँ, आपने जो मुझे क्वेश्चन बोला पूछा है वो थोड़ा टेक्निकल है, तो हाँ हाँ जो हाँ मैं बता रही हूँ, मैं बता रही हूँ, मैं मान गई, मैं बता रही हूँ आपको, मैं आपको बता देती हूँ।
आपने बोला, ये मैंने नहीं सवाल पूछा, ये आपने प्रश्न पूछा, आपने बोला, आपने बोला हमारे नेता एक एक करके बरी हो जाते हैं, बरी कौन कौन हुआ? जी मैडम।
आपने ये चार नाम गिने, हमारे ऊपर लगभग 260 प्लस केसेस हुए जब से आम आदमी पार्टी बनी है। 95% केसेस में हम एक्विट हो चुके हैं, 5% पेंडिंग है। पहला आंकड़ा ये। दूसरा आंकड़ा, अगर आपको सिर्फ ये चार नाम का भी गिनना है तो मैं आपको एक बात बता दूं, आप किसी कानून के जानकार से ये बात कीजिएगा कि पीएमएलए कोर्ट में अगर आपको रेगुलर बेल मिल जाती है वो अक्विटल से कम नहीं हुई होती, जो अरविंद केजरीवाल जी के केस में मिल गई है, जिसमें माननीय कोर्ट ने कहा कि ईडी बायस के साथ एक्ट कर रही है, और कोर्ट ने यह भी कहा कि कोई प्रमाण नहीं है, फिर भी इन्होंने सीबीआई का दूसरा केस बना लिया सेम एविडेंस पे, अब उनको अंदर रखा हुआ है, वो भी आएंगे बाहर, वो भी आने वाले हैं। तो ये क्या कर रहे हैं, अब जैसे अमानतुल्लाह खान जी का केस देख लीजिए, 2016 में एसीबी केस हुआ, 2022 20 में सीबीआई केस हुआ, 2023 फर्स्ट, नहीं सुन लीजिए, ये पूरा सुन लीजिए फिर जाइएगा।
ठीक है, जवाब ले लेते जवाब ले लेते सुधांशु त्रिवेदी।
फर्स्ट मार्च 2023 को एसीबी केस में अमानतुल्लाह खान जी के केस में कोर्ट ने कहा कि ना किसी कोई जो एप्लीकेंट है जिनको नौकरी मिली, ना उनमें से किसी ने शिकायत की, ना कोई रिकवरी हुई है, ना कहीं कोई प्रमाण मिला है। पैरा 27, पैरा 28 फर्स्ट और मार्च 2023 के जजमेंट में अमानतुल्लाह खान जी को बेल देते हुए कोर्ट ने कहा।
क्या मेरा मेरा आपसे जो प्रश्न था, क्या कोई बरी हुआ है? मैंने जो आपको चार नाम बोले उसमें कोई बरी हुआ है? आपने बोला कि जो जो बेल है वो एक्विटल के बराबर है, ये एक नई लॉ की परिभाषा है।
जी मैंने आपको बताया, मैंने आपको बताया 262 प्लस केसेस हैं।
Bail is never is equal to acquittal.
दो बातें, बात मत घुमाइए।
Bail तो संजय दत्त को भी केस में मिली थी, टाडा के केस में, लेकिन उनको बाद में जब फैसला हुआ तो arrest होना पड़ा।
No, you are wrong, that is why speak to a कानूनी जानकार।
बेल तो लालू Prasad Yadav को भी मिली थी, जब फैसला हुआ तो वो गिरफ्तार हुए।
Amish ji you are wrong, Amish ji you are wrong, Amish ji you are wrong.
मैं ये बोल रहा हूं, मैं कोई फैसला नहीं सुना रहा, फैसला तो ऑनरेबल कोर्ट सुनाएगा जब ट्रायल होगा। लेकिन सुधांशु त्रिवेदी, मंशा पर सवाल खड़े होते हैं।
आप सुना रहे हैं, मैं आपको बता रही हूँ कि 262 केसेस में तो हमें
सुधांशु त्रिवेदी, सुधांशु त्रिवेदी मंशा पर सवाल खड़े होते हैं, और वो सवाल यह है कि आम आदमी पार्टी को टारगेट इसलिए किया जा रहा है क्योंकि आम आदमी पार्टी दिल्ली में मजबूत है, ऐसा आम आदमी पार्टी के नेता बोल रहे हैं।
देखिए
और दिल्ली का चुनाव अब 2025 में आने वाला है।
देखिए, जो व्याख्या राजनीति की करते थे, नई राजनीति की तथाकथित व्याख्या करने वालों ने कानून की नई व्याख्या कर दी कि मतलब bail is equal to acquittal, यानी जमानत मिल गई तो इसका मतलब छूट गए। अरे साहब, जमानत पे तो बड़े बड़े लोग जो मर्डर के आरोपी होते हैं, यहाँ तक कि बलात्कार के आरोपी होते हैं, डकैती के आरोपी भी रहते हैं।
सर पीएमएलए केस में कह रही हूँ।
मैं ये नहीं कह रहा हूं, कैविएट लगा के बोल रहा हूं, आपकी पार्टी के लिए सब कुछ नहीं कह रहा हूं, मगर ये लोग भी जमानत पे रहते हैं तो वो कह देंगे हम छूट गए साहब। मुझे लगता है इस प्रकार की हास्यास्पद जो व्याख्याएं हैं वो देने से बचना चाहिए। अब मैं उनकी बात का जवाब देता हूं।
मेरे प्रश्न का जवाब जी।
इन्होंने कहा कि डोनेशन की बात, ये कह रही ना किसी ने अप्लाई किया, ना किसी एप्लीकेंट ने कहा वक्फ बोर्ड नौकरी में। तो मैं मैडम मैं पूछना चाहता हूं, ये जो इलेक्टोरल बॉन्ड में ना देने वाला कोर्ट गया था ना लेने वाला कोर्ट गया था, तो तो मुकदमा ही आपके हिसाब से खारिज। और बड़ी लॉजिकल सी बात है, जिसने पैसा दिया होगा वो कभी कोर्ट में जाएगा, उसे पता है कि नौकरी मेरी कैंसिल हो जाएगी अगर कोर्ट में गए। तो इस ढंग के भ्रष्टाचार में यह कहना कि देने वाला और लेने वाला दोनों संलिप्त हो गए ना भ्रष्टाचार में, तो यह कौन सा तर्क हुआ कि उन दोनों में से कोई नहीं गया। अब मैं बताता हूं आम आदमी पार्टी की हकीकत।
नहीं नहीं सर, आप आपके तो लॉ कमीशन
याद करिए डोनेशन के मामले में अमीश जी, याद करिए ये वो पार्टी है जब ये बनी थी तो इसने एक बड़ा मजेदार बात कहा, इसने कहा था बीस हजार रुपए की चाय पार्टी, आपको याद हो, ये कह रहे थे चाय पार्टी होगी जिसमें बीस हजार रुपए चाय पीने वाले को देना पड़ेगा। वो बीस हजार क्यों था? उस समय तक ये रूल था कि बीस हजार रुपए तक का कैश देने पर किसी को आपको उसका डिटेल देने की जरूरत नहीं है, जिसे मोदी सरकार ने घटा के दो हजार कर दिया। यानी जितना भी नंबर दो का आप, और चाय पार्टी खाना नहीं खिला रहे थे, खाने में तो काउंटिंग हो सकती है, आप दिखा दीजिए एक हजार लोगों को चाय पिलाई और बीस बीस हजार पर हेड अंदर कर लीजिए और कहिए इसकी तो जरूरत ही नहीं थी मुझे दिखाने की। दूसरा, ये वो पार्टी जिसने वेबसाइट पे कहा था हम सारा डोनेशन देंगे, याद करिए सात आठ साल पहले से इन्होंने बंद कर दिया। क्यों? तीन कंपनियां ऐसी दिखी जो रातों रात क्रिएट हुई, आम आदमी पार्टी को डोनेशन दिया, अगले दिन गायब हो गई।
जी,
उसके बाद से जो बड़ा दम भरते थे वेबसाइट पे देना बंद कर दिया।
सर झूठ मत बोलिए, आप सांसद हैं। सर शोभा नहीं देता आप पे।
और अंत में मैं शर्म और बेशर्म जैसे शब्दों से अवॉइड करना चाहिए, मैं विनम्रता से कहता हूं, देखिए, अरे अपने अपने टर्न, अरे भाई अपने अपने टर्न पे बोले प्रियंका जी, शर्म और बेशर्म जैसे शब्दों को अवॉइड करना चाहिए।
सर शरत रेड्डी ने आपको व्हाइट में दिया, आप बताइए। नहीं सर, इतना झूठ, आप सांसद हो के इतना झूठ बोलेंगे सर, ये गलत बात है।
आपकी पार्टी की शर्म क्या कही जाए, जो आरोप लगाने के बाद
आप लोग कब से हमारे पीछे पड़े हैं,
एक एक करके अपने टर्न में, एक एक
एक नहीं
आपको कहीं एक
करके,
अनेक नेताओं से कोर्ट में माफी मांग चुके हैं, स्वर्गीय अरुण जेटली जी से कोर्ट में माफी मांग चुके हैं आरोप लगा के, नितिन गडकरी जी से कोर्ट में माफी मांग चुके हैं, जहां तक मुझे ध्यान है कपिल सिब्बल और मनीष तिवारी से कोर्ट में माफी मांग चुके हैं।
चवन्नी की रिकवरी नहीं हुई है। सर आप मैटर्स मिक्स कर रहे हैं तो हम भ्रष्टाचारी हो गए सर।
और शर्म क्या कहा जाए, जिस पार्टी को बेईमान बेईमान कहते थे उस पार्टी से पहले भी 2013 में गठबंधन किया और अभी 2024 में गठबंधन किया। कांग्रेस और ये मिलके तो शून्य सीटें पाके आए, फिर कहते हैं हम इनसे डर रहे हैं। ये बात किसी के समझ में आने वाली नहीं है। तथाकथित बेईमान के साथ तथाकथित स्वघोषित कट्टर ईमानदार ने गठबंधन किया, उसके बाद सात की सातों सीटें हार गए और उसके बाद क्या मतलब हैट्रिक लग गई जीरो जीरो जीरो, दो हजार चौदह, उन्नीस, चौबीस, और उसके बाद कह रहे साहब इनकी ताकत से हम डरे हुए हैं।
ठीक है, ठीक है, वो आइडियोलॉजिकल, वो एक आइडियोलॉजिकल कॉम्प्रोमाइज था आम आदमी पार्टी का, लेकिन विषय विषय वो नहीं है।
तो ये दोनों ही बातें युक्ति संगत नहीं है।
क्या वक्फ का मामला है इसीलिए आम आदमी पार्टी इसको ज्यादा बड़े ढंग से डिफेंड कर रही है? विधायकों पे तो आपके और भी एफआईआर हुई, और भी विधायक आपके गिरफ्तार हुए, लेकिन इतना पॉलिटिकल, पॉलिटिकल उहापोह यानी तमाशा नहीं हुआ, क्योंकि ये वक्फ का मामला है, मिनॉरिटी वोट्स का मामला है, इसलिए खेल हो रहा है। प्रियंका, बीजेपी का आरोप है ये वक्फ का मामला है इसलिए ज्यादा हल्ला मचाया जा रहा है, ये शाहीन बाग वाले अमानतुल्लाह खान है इसलिए हल्ला ज्यादा मचाया जा रहा है।
अमीश जी, मैं जानती हूँ आप क्या करना चाह रहे हैं, पर वो ऐसा होगा नहीं। हम आम आदमी पार्टी वाले हैं। आप, मुझे बहुत खेद है इस बात का कि जब सुधांशु सर क्योंकि एमपी है, वो पूरा इधर उधर चले गए, पता नहीं क्या क्या आरोप हम पर लगाए, उनमें से कुछ बातें झूठी भी थी और उनको आपने बिल्कुल नहीं टोका। आप वापस सेंसेशनलाइज करके जो क्वेश्चन मुझसे पूछ रहे हैं, मैं उसका आंसर फिर से वही दे रही हूँ कि पैरा 27 में फर्स्ट मार्च 2023 को कोर्ट ने बहुत क्लियरली कहा कि कोई प्रमाण नहीं मिला ब्राइबरी का।
बताइए कौन सी झूठी बात।
इन्होंने क्या किया, जो नियुक्तियां हुई, इन्होंने भाजपा का एलिगेशन क्या है आप सुनिए कि जो नियुक्तियां हुई वो नियुक्तियां पैसे देकर की गई। ये एलिगेशन टेस्ट हो चुका है कोर्ट में। कोर्ट ने कहा ये बकवास है, इस बात का कोई प्रमाण नहीं है, सारा जो पैसा है वो सैलरीज के रूप में दिया गया है और बैंकिंग अकाउंट से दिया गया है। ये बैठ के यहाँ कहानी बना रहे हैं, बीच में एक कहानी बना रहे थे कि इनकी B H, B H E L ने आम आदमी पार्टी को करप, पैसे दिए करप्शन के बैंक अकाउंट से। ये कैसी बातें करते हैं? ये जानबूझ के आप समझें, आप तो समझदार पत्रकार हैं, आपने देख लिया दो साल इन्होंने शराब घोटाला शराब घोटाला क्या किया, और अब दो साल बाद जब शराब घोटाले की बैंड बज रही है खुलेआम, तो अब ये नया घोटाला लेके आए हैं। अब इनको किसी इन, इनके इनके एजेंडा में मत फंसिए। आप एक रिस्पेक्टेबल चैनल और रिस्पेक्टेबल एंकर हैं, आप देखिए ये क्या करना चाह रहे हैं। चुनाव से पहले ये गिरफ्तारी करके फिर वक्फ बोर्ड का मामला उसको सेंसेशनलाइज सेंसेशनलाइज कर रहे हैं। बताइए ना सुधांशु जी, क्या आप मना करते हैं कि कोर्ट ने इसके ऊपर पहले डिसीजन नहीं लिया हुआ? फर्स्ट मार्च 2023 की जजमेंट आपने पढ़ी है सुधांशु सर? पैरा 27 और पैरा 28 पढ़ा है सुधांशु सर? सच बताइए और बताइए उसमें क्या लिखा है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। सुधांशु त्रिवेदी, कि आप सेंसेशनलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं वक्फ का मामला लेके आकर चुनाव से पहले, जिससे कि चुनाव पोलराइज हो जाए।
देखिए, मैं प्रियंका जी ने मुझसे कहा कि मैंने कई झूठ बोले, कृपया आप दो झूठ या एक झूठ गिना तो दीजिए कि मैंने क्या गलत बोला। और आपने अभी जो बोला, कोई अगर रिवर्ट करके देख ले कि कोर्ट ने कहा कि कोई
मैं बता देती हूँ सर, मैं बताती हूँ सर,
एक एक करके।
मामला नहीं बनता और यह बकवास है, और जब अपना टर्न आए तो बोल, मैं अपेक्षा कर रहा था शायद आप कुछ गिनाएँगी। आपने कहा, कोर्ट ने कहा कोई मामला नहीं बनता, यह बकवास है। मैं आपको चुनौती से कहता हूँ कि यह बकवास शब्द अगर कोर्ट के जजमेंट में लिखा हो तो बताइए, तो फिर तो केस कैश, कैश हो गया होता, फिर खाली जमानत थोड़ी होती, तब तो केस ही क्वैश हो गया होता।
सर मैं बता देती हूँ, मैं बता देती
इसलिए मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ कि इस, इस प्रकार के जो आप लोग वितंडावाद करने का प्रयास करते हैं, हकीकत में सारी की सारी समस्या इसी दृष्टि से है कि आप बकवास वर्ड कह रहे हैं कि कोर्ट ने लिखा हुआ है, ये अपने पक्ष में, और वक्त की बात ही नहीं है अमीश जी। अमानतुल्लाह खां खाली वक्फ के चेयरमैन नहीं है, वक्फ के चेयरमैन बनाए क्यों गए थे? याद करिए जब हमारी पार्टी ने औरंगजेब रोड का नाम बदलकर अब्दुल कलाम रोड रखा था तो केजरीवाल जी एक मुखौटा थे, उन्होंने कहा स्वागत करता हूं, मगर अमानतुल्लाह खान ने जाकर विरोध किया था, छाती पीटी थी और ओखला में कहा था मैं एक रोड का नाम औरंगजेब रोड रखूंगा, ये ओखला के आवाम का फैसला है। बोलिए, बोला था कि नहीं?
ठीक है,
शाहीन बाग में वो थे कि नहीं? और ये रिकॉर्डेड बयान है, शायद आपके ही टीवी चैनल पे है, जब मनीष सिसोदिया ने कहा था कि शाहीन बाग मेरे दिल में है, तो ये शाहीन बाग के दिल वाले भी हैं, औरंगजेब के रोड का विरोध करने वाले भी हैं, वक्फ बोर्ड के चेयरमैन भी हैं, और इसीलिए कोर्ट के निर्णय में अपने मन से बकवास जैसा शब्द
इसलिए आपने अरेस्ट किया दोबारा।
ठीक, जी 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 जी।
कोट करके भ्रमित करने का प्रयास किया जा रहा
लेकिन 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 क्या पॉलिटिकली प्रियंका ये सूट करता है आपको ये एजेंडा की एक तरफ दूसरी बात, दूसरी तरफ तीसरी बात, क्या ये एजेंडा सूट करता है?
सर
क्योंकि जहां तक अमानतुल्लाह खान की बात है, एक विधायक है और उनकी गिरफ्तारी हो गई, लेकिन बीजेपी अब कह रही है क्योंकि इस पूरे मामले के अंदर वक्फ इन्वॉल्व है, अकलियतों का वोट इन्वॉल्व है, इसलिए पूरा खेल तमाशा हो रहा है। Your take on this. और सुधांशु जी की बात का जवाब 50 सेकंड्स प्रियंका जी।
एक तो एक तो मैं सुधांशु सुधांशु सर सुधांशु सर ये तो सुधांशु सर ये तो आप भी भली भांति जानते हैं, आप तो एमपी है और कोई कॉमन आदमी भी जानता होगा कि बकवास जैसा शब्द जजमेंट में नहीं लिखा होगा। और मैंने कहा था कि भाजपा की बकवास बातों का जवाब, ये मैं अब भी कह रही हूँ कि आपके लगाए हुए आरोप बकवास है सर।
है। हाँ तो फिर ये नहीं बोल
आप लोग जानबूझ के एक ऐसी पार्टी जो लगातार फ्री बिजली, 24 घंटा बिजली, महिलाओं को फ्री बस यात्रा, बुजुर्गों को तीर्थ यात्रा, जो लगातार free health care model, free पानी, ये सब सुविधाएं दे रही है। सबसे कम इन्फ्लेशन पूरी इंडिया में, राजधानी दिल्ली में सबसे कम महंगाई, हाईएस्ट पर कैपिटा इनकम, उसके बाद एक सरप्लस बजट, इकलौती सरकार जो ये कर रही है, आप उनके ऊपर बार बार तोहमत लगाते हैं, क्योंकि जब आप निकलते हैं अब उत्तर प्रदेश में जहां पे आपको लताड़ पड़ी है, वहां पे आपसे पूछा गया कि आप क्यों नहीं फ्री बिजली दे पाते।
तो ठीक कर दिया।
आपसे हरियाणा में पूछा जा रहा है कि आठ आठ घंटे के पावर कट 2024 में कैसे लग रहे हैं बीजेपी की हरियाणा में। इसलिए आपको दिक्कत है, इसलिए आप आम आदमी पार्टी को रोकना चाहते हैं। हम लोग कट्टर ईमानदार लोग हैं। आपने अरविंद केजरीवाल जी को भी बिना सबूत के जेल में डाला है और इसका सबसे बड़ा प्रमाण क्या होगा?
प्रियंका प्रियंका जी, बीजेपी को तो उत्तर प्रदेश में लताड़ पड़ गई, हरियाणा में बीजेपी की पांच सीटें आई तो हरियाणा में बीजेपी को लताड़ पड़ गई, दिल्ली में आपकी शून्य आई, पंजाब में आपका रिजल्ट खराब आया तो किसको लताड़ पड़ी?
प्रधानमंत्री मोदी, प्रधानमंत्री मोदी, हमारा तो ओनली टू गेन है, ये गिरे है ना, हम तो गेन ही किए, यही गिरे जा रहे हैं ना, क्योंकि ये लोगों की नजरों से गिर चुके हैं।
मतलब आप कह रहे हैं कि दिल्ली में आपका गेन है, आपने आपने कांग्रेस के साथ अलायंस कर लिया, उसके बाद आपकी सीटें नहीं आई, वो गेन है।
हमारा दस साल का कंपैरिजन, हमारा दस साल का कंपैरिजन करेंगे ना आप। हाँ, आप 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 बीजेपी स्पोक्स पर्सन सक्षम है।
तो पेन क्या होता है अगर गेन ये है तो?
अमीश जी, अमीश जी वो वो डिफेंड कर लेंगे, बीजेपी स्पोक्स पर्सन डिफेंड कर लेंगे इस बात को, पर वो भी भली भांति जानते हैं कि दिल्ली, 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 आप बहुत स्मार्ट एंकर हैं, आपको पता है।
मैं उनकी डिफेंस की बात नहीं कर रहा, आपने अभी आपने एक लाइन बोली, आपने आपने बोला कि आपने नहीं, मेरा मेरा प्रश्न ये है कि ये बीजेपी के लिए एक लर्निंग मैसेज है। नहीं नहीं, देखिए ये ये बीजेपी के लिए लर्निंग टाइम है, लेकिन आम आदमी पार्टी के लिए कोई लर्निंग टाइम नहीं है, ऐसा तो नहीं हो सकता ना मैडम। पॉइंट ये है, मैं अनुराग को भी बीच में लेके आता हूं, लेकिन सुधांशु त्रिवेदी, बड़ा पॉइंट ये है, बड़ा पॉइंट इस समय ये है, पॉलिटिकली ईडी, और मैं ये बात बहुत ज़िम्मेदारी से कह रहा हूँ, पर्टिकुलरली ईडी की कार्रवाई, क्योंकि जो 2024 का नतीजा आया जिसमें बीजेपी का नंबर आ, उनको अपने बल पे मेजॉरिटी नहीं मिली, उसके बाद ईडी की कार्रवाई हमने सॉफ्ट होती हुई देखी थी देखी, लेकिन अब ये कार्रवाई क्या दर्शा रही है?
नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये तो हर, वो तो आप
देखिए, मैं सिर्फ एक ही बात कह दूँ, जो लोग ये आरोप प्रत्यारोप लगाते हैं, अब जैसे प्रियंका जी ने ही कहा, एक फैक्ट और भी समझ लीजिए मैडम, ये देश में हाईएस्ट पर कैपिटा दिल्ली में है, उसका आम आदमी पार्टी सरकार से कोई लेना देना नहीं है। सेंट्रल गवर्नमेंट के सारे एम्प्लॉयज यहाँ रहते हैं, ए ग्रेड के जितने भी हॉस्पिटल्स हैं सरकारी, वो सब सेंट्रल गवर्नमेंट के हैं।
अच्छा।
ये सब भी ध्यान रखना चाहिए।
सर उससे नहीं बढ़ती।
ऐसा नहीं है तो चूँकि यहाँ पर सबसे ज्यादा पेइंग कैपेसिटी है, सबसे ज्यादा इंडस्ट्री है, सबसे बेहतर स्थिति है, इसलिए यहाँ पर है।
सर उससे नहीं बढ़ती पर कैपिटा।
और आप कह रहे हैं, और आपने जो कहा कि फ्री का देने की बात, तो अभी दर्शकों से देखिए ना, हिमाचल ने फ्री में दिया है, क्या स्थिति हुई है, तनख्वाह देने के लाले पड़ गए हैं।
नहीं सर, गलत कह रहे हैं। तो हमने ये एनवायरनमेंट दिया सर।
अभी अगर आप देखिए कर्नाटक ने फ्री में दिया है, एससी एसटी फंड से भी पैसा लेना पड़ रहा है, और उसके बाद वहाँ पानी की सप्लाई की जो हुई।
सर हमारे सरप्लस बजट है।
और इनकी मैं एक बात आप कह दूँ प्रियंका जी, आप कहती एसीबी दिल्ली में आपके पास नहीं है चूँकि पूर्ण राज्य नहीं है, ये बताइए पंजाब में तो पूरी सरकार है, कितने भ्रष्टाचार खोल दिए आपने, कांग्रेस के ढाई साल हो गए, बताइए। खूब जोर जोर से आरोप लगाया था ना, वहाँ एसीबी भी है, पुलिस भी है, सब कुछ है, कितने आरोप लगा दिए, कितने चार्जशीट करवा दिए।
ओके ओके, प्रियंका प्रियंका का प्रियंका का मैं जवाब लूँगा, लेकिन अनुराग भदौरिया भी वेट करें।
यही है दिखाने के दांत और खाने के दांत और।
अनुराग भदौरिया, अनुराग भदौरिया, अनुराग अनुराग भदौरिया, पॉइंट यह है कि भ्रष्टाचार में किसकी नीयत में खोट है और जेल बेल का खेल जारी है।
जी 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 जी। देखिए आजकल कमाल की बात है, ये को कहते हैं ना, झूठ के आगे पीछे दरिया चलता है, सच बोलोगे तो जेल जाओगे। ये हालत हो गई है। अब भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता इतना कहते ना, तुम इत, हर बार झूठ बोलते हो, लेकिन इतना सच्चा झूठ बोलते हो कि जनता भी थोड़ा परेशान हो जाती है।
सच्चा झूठ?
ये देखिए, कहते हैं हम देश, हाँ ये झूठ भी इतना सच्चे से बोलते हैं ना तो जनता सोचती है पता नहीं सच ही बोल रहे होंगे। आप सवाल सुन लीजिए मेरा।
तो नवाब सिंह यादव वाला सच्चा झूठ था जिसमें डीएनए मैच कर गया है।
ये देखिए, बात करेंगे कर्नाटका, हाँ आ रहा हूं, आ रहा हूं, आ रहा हूं।
वो डीएनए टेस्ट बताओ, सच्चा झूठ क्या होता है?
सरकार किसकी है? सरकार किसकी है? भारतीय जनता पार्टी। सुन लीजिए, अभी अभी पेट में दर्द होगा। सरकार किसकी है? भारतीय जनता पार्टी की। भारतीय जनता पार्टी की सरकार में बच्चियों के साथ अन्याय हो रहा है, जिम्मेदार कौन होगा? सत्ता वाले। जिम्मेदार कौन होगा? जो वहां के कन्नौज के एसपी साहब, उसको तो सर्वोच्च नागरिक का अवार्ड दे रहे थे उसको 4 अगस्त को। क्यों दे रहे थे आप भाई? इसके मतलब आप उसको बड़ा अच्छा आदमी मानते थे, तो आप अब जिम्मेदारी से लेने से आप अब चूंकि वो पकड़ा गया तब इसके उसके ऊपर डालना चाहते हो, अपनी जिम्मेदारी से भागना चाहते हो। माने जहां बीजेपी की सरकार है वहां महिलाओं के साथ अन्याय होगा तो विपक्ष जिम्मेदार, और जहां पे विपक्ष की सरकार है, पश्चिम बंगाल और दूसरी जगह जहां अगर कोई अन्याय होगा तो वहां पे जिम्मेदार सत्ता पक्ष हो जाता है। ये कैसी दोहरी नीति लेके आए हो भैया? ये बताइए कि आप बार बार बात करेंगे कर्नाटका की, हिमाचल की बात करेंगे, दिल, दिल्ली की तो खैर आप बात करेंगे नहीं, पंजाब की करेंगे, पश्चिम बंगाल की करेंगे। भैया आप तो कहते हो कि हमारी तो सीटें आई हैं, हम तो सत्ता में हैं, प्रधानमंत्री जी हमारे हैं, गृह मंत्री जी हमारे हैं, फाइनेंस मिनिस्टर हमारे हैं, केंद्र में हमारी सरकार है, देश में मेरी सरकार है।
जवाब ले लेते हैं।
फिर जब कोई इंसिडेंट होता है तो इधर उधर क्यों भागते हो? आप बताइए ना, उत्तर प्रदेश की बात कीजिए आप।
ठीक है, जवाब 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 ले लेते हैं।
आप बात कीजिए उत्तर प्रदेश के अंदर में क्यों महिलाओं पर अत्याचार बढ़ रहा है, आप बात कीजिए बिहार में क्यों महिलाओं पर अत्याचार बढ़ रहा है, आप बताइए राजस्थान में क्यों महिलाओं पर अत्याचार बढ़ रहा है, आप बताइए कि महाराष्ट्र में क्यों भ्रष्टाचार बढ़ा हुआ है।
ओके, सुधांशु त्रिवेदी, सच्चा झूठ आप बोलते हैं, नवाब सिंह यादव में भी सच्चा झूठ है ये। ओके, आज डीएनए मैच कर गया है उनका, उन पे रेप का मुकदमा चलेगा।
ये अरे सुन तो लीजिए,
ओके ठीक है, आपने बोला पौने दो मिनट बोला, दो मिनट बोला।
बिल्कुल बिल्कुल चलना चाहिए, बिल्कुल चलना चाहिए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी जवाब दे कि जन्माष्टमी के दिन भी दो, यानी दो बेटियों का शव क्यों झूला पा लटका हुआ पाया जाता है।
ओके सुधांशु थर्टी सेकेंड्स। ठीक है ठीक है, वो विषय, एक सेकेंड अनुराग भदौरिया, आपने अपने विषय को रख लिया, सुधांशु त्रिवेदी की बारी है।
जवाब दे लगातार रेप क्यों बढ़ रहे उत्तर प्रदेश के अंदर में, जवाब दे कि महिलाओं पर अत्याचार उत्तर प्रदेश में क्यों बढ़ रहा है। पैंसठ हजार पर साल महिला उत्पीड़न केस आ रहे उत्तर प्रदेश के अंदर में, जवाब देना पड़ेगा।
अनुराग जी शांत, मेरा निवेदन स्वीकार करिए अनुराग भदौरिया, शांत। सुधांशु जी
अरे निवेदन स्वीकार करेंगे लेकिन ये झूठ बोलेंगे तो मैं फिर शेर सुनाऊंगा इनको, फिर शायरी सुनाऊंगा इनको।
देखिए अनुराग भदौरिया, अमीश जी,
ठीक है, शायरी सुनाइएगा, तैयार रखिए शायरी,
अरे पहले आप ट्रैफिक ही खत्म कर लो।
अमीश जी,
शायरी तैयार रखिए और जवाब भी तैयार रखिए नवाब सिंह यादव पर।
नहीं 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 तैयार नहीं, इनसे पूछिए, इनसे।
ओके सुधांशु त्रिवेदी, सुधांशु त्रिवेदी,
अमीश जी, जो आपके करोड़ों दर्शक देख रहे होंगे, मिलियंस ऑफ व्यूअर्स जो देख रहे होंगे, वो समझ नहीं पा रहे होंगे कि ये कहना क्या चाह रहे हैं, क्या झूठा, क्या सच्चा और क्या गच्चा अभी साफ समझ में आता है। मतलब आपके पार्टी के नेता पे आरोप, आपकी पार्टी की नेत्री ने कहा कि 15 साल की बच्ची रात के शाम के समय कौन सी नौकरी मांगने गई थी, अब डीएनए सैंपल मैच खा गया। इसके बाद बेशर्मी की इंतहा है कि आकर झूठा और सच्चा वर्ड बोला जाए और फिर कह रहे भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, इसलिए इनका नेता जो अपने संस्थान में बुलाकर कुकृत्य करे उसके लिए सरकार जिम्मेदार है। और यही आदमी मात्र तीन दिन पहले पश्चिम बंगाल सरकार को डिफेंड कर रहा था, जबकि वहां पर सरकार अपराधियों के लिए इस सीमा तक बोल रही है कि जो ममता बनर्जी के लिए उंगली उठेगी वो उंगली तोड़ दी जाएगी, अंजाम भुगतना पड़ेगा।
बड़ी बड़ी खबर आ रही है, आईसी 814 वेब सीरीज को बैन करने की मांग उठ गई है और दिल्ली हाई कोर्ट में पिटिशन भी दायर हो गई है।
यार मेरे विचार से आज डिजिटल का जमाना है।
इस वेब सीरीज पे बड़ी खबर है, इसमें जो आरोपी थे, जो जो जिन्होंने प्लेन को हाईजैक किया था, उस नाम को गलत प्रस्तुत करने का आरोप है, उस नामों को शंकर और भोला करने का आरोप है। यह बड़ी खबर है। सुधांशु त्रिवेदी, ये सिलेक्टिविज्म क्यों नहीं समाप्त होता इस देश में?
देखिए आईसी एट, अरे मैं आपको बात बताना चाहता हूं, ये पूरा एक मीडिया का इंटेलेक्चुअल एस्टैब्लिशमेंट है जो झूठ बोलकर किस प्रकार से लोगों के मन को भरता है। आईसी 814 में जो लोग थे उसमें सबको पता है जैश ए मोहम्मद के लोग थे और किस ढंग से किया गया, कांधार में जाके हुआ, मगर उसे वहां से हटाकर, यह बात सही है, उसमें कोड वर्ड के लिए कोई किसी को भोला, कोई किसी को शंकर बोलता था, उस कोड वर्ड को रियल बनाना। और मैं याद दिलाना चाहता हूं दर्शकों से, जाके देखिए आर्टिकल 15 एक फिल्म थी, यूपी के ऊपर बनी, अभी उसकी चर्चा हो रही है। यह वही वाली बात थी जिसमें दो बच्चियों के साथ, दोनों बहनें थी, उनके साथ बलात्कार हुआ।
मुलायम सिंह जी की सरकार थी और न्याय नहीं मिला सपा को, दोनों पिछड़ी जातियों के थे, वो भी पिछड़ी जाति के थे और अधिक पिछड़ी जाति के थे, मगर उन बच्चियों ने आत्महत्या कर ली है। वही केस है जिसके लिए मुलायम सिंह जी बोले थे पिछड़ों से गलती हो जाए करती। और आर्टिकल 15 फिल्म देखिए जाके, आज सब कुछ बदल दिया, दोनों पिछड़े थे, लड़के सवर्ण हो गए, लड़कियाँ दलित हो गई। और फिर उसके बाद आप देखिए उसमें पूरा जात का एंगल आ गया जो था ही नहीं उस घटना में। और यहाँ तक कि योगी जी तो उस समय कहीं दूर दूर तक सत्ता में नहीं थे, एक योगी टाइप का आदमी भी दिखने लगता है उसमें, बाबा टाइप का आदमी। ये जो घनघोर षड्यंत्र है, इसको समझना चाहिए, सारे प्रबुद्ध दर्शकों को समझना चाहिए कि जिस ढंग से चीजों को प्रस्तुत करके हमारे दिमागों में अनइंटेंशनली इंप्रिंट किया जाता है, उस बात को समझना चाहिए। इसीलिए मैं कहना चाहता हूँ, आज तक मैं चुनौती से कहता हूँ, आपने दर्जनों मूवी देखी होगी जिसमें पुजारी धूर्त दिखाया जाएगा, रेप करने की कोशिश करेगा। एक बताइएगा जिसमें मौलवी धूर्त दिखाया गया हो, एक दिखाइएगा जिसमें फादर धूर्त दिखाया गया हो।
जी।
और अगर आतंकवाद की मूवी होगी तो उसमें भी मौलवी कोई वैल्यूज वाला दिखाया जाएगा। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ, आज की प्रबुद्ध पीढ़ी को जरा दिमाग खोलकर, सारी आँखों के जिसे कहते हैं कपाट खोलकर मस्तिष्क के, तब इन चीजों को देखना चाहिए। ये इस बात, और मैं एक और दर्शकों को बता दूँ, IC eight one, IC eight eight one four में
नहीं, वाकई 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 इस वेब सीरीज के अंदर गलत प्रस्तुति आ, की गई है, जो आरोप लग रहे हैं नामों को गलत दिखाने की, क्योंकि वो चार नाम कौन थे, उ, उ, अगर आप धर्म नहीं दिखाना चाहते नाम तो गलत बताइए, शंकर भोला क्यों बताने की जरूरत थी? मैं अनुराग भदौरिया का रुख करता हूँ। अनुराग भदौरिया, क्या कहना चाहते हैं आप?
जब आप जब देखिए देखिए देखिए, मैं आप एक सीधी सी बात करना चाहता हूँ। सुधांशु जी को पिक्चर इस सब चीजों की ज्यादा बात करें, हम यहाँ मुद्दों पे बात करने बैठे हैं। आप बात हो रही तो उत्तर प्रदेश की भ्रष्टाचार और भारतीय जन, सुनो मेरी बात सुनो, अरे मेरी बात सुन लीजिए, मेरी बात पूरी हो
पिक्चर की बात नहीं है ये, ये रियल इंसिडेंट है और फर्जी नाम से दिखाया गया है, ये पिक्चर की बात नहीं है जी, ये देश की बात है।
क्या है यार, मतलब भारत के इतिहास की सबसे बड़ी हाईजैकिंग में से एक इनको पिक्चर नजर आ रही है।
जाए, मेरी बात पूरी हो जाए, मेरी बात पूरी हो जाए, मैं मैं मेरी बात पूरी हो जाए, मैं उस पर भी बोलूंगा, मेरी बात पूरी हो जाए, मैं आपके बीच में नहीं बोला सुधांशु जी, सुधांशु जी आपके बीच में नहीं बोला, सुन लीजिए, सुन लीजिए, मैं अपनी बात पूरी कर लूं, मेरी बात पूरी कर लूं।
नहीं, आप आप नहीं बोले किसी के बीच में अनुराग भदौरिया, लेकिन कम से कम आप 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 क्लीन चिट तो मत दीजिए।
अरे बिल्कुल गलत चीज होगा, अरे भैया न्यायपालिका है यहाँ पे, जो गलत करेगा उसको उसको बैन होगा, उसको सजा मिलेगी, काहे परेशान है यार?
तो बोलिए ना गलत है, बोलिए बोलिए गलत करा है तो बोलिए खुल के बोलिए, देश के साथ ये ये गलत किया है, अगर झूठा प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है तो ये गलत हो रहा है, बोलिए खुल के।
अरे तो जो गलत होगा गलत होगा। अरे तो मेरी बात पहले पूरी हो जाए, नहीं नहीं आप इधर उधर डाइवर्ट मत कीजिए, अभी पहले मैं अपने मुद्दों, अरे यार अब अब हल्ला हो जाए, अब हल्ला हो, अ, अ, अब हो गया ना, अब अरे मेरी बात ही नहीं सफर।
आप तो बॉलीवुड के साथ भी संबंध रखते हैं, गाने वगैरह गाते रहते हैं आप भी।
अच्छा मैं बोल लूं, अपनी बात कर लूं, उसके बाद आपको जवाब दे दूँगा, क्योंकि मेरी बात छूट जाएगी।
हाँ बोलिए अनुराग भदौरिया।
सवाल यह है, ये भारतीय जनता पार्टी के साथ भ्रष्टाचार और पर्याय दोनों भारतीय जनता पार्टी को बहुत सूट, ये भ्रष्टाचार उनका पर्याय वर्ड है, ये भ्रष्टाचार की बात करते हैं। अखंड भ्रष्टाचार में डूबी भारतीय जनता पार्टी, बॉन्ड के माध्यम से आपने पैसे लिए, बॉन्ड वो आता था ना बॉन्ड, ये बॉन्ड क्या है भैया, जनता को बताइए बॉन्ड क्या है। बॉन्ड ये है कि आप जो धन्ना सेठ है ना, उनसे चेक के माध्यम से, अकाउंट के माध्यम से पैसा ले लेते हैं। बताइए जनता को कि आपने लूटा है और लूट के आप चुनाव लड़ते हैं, उसके बाद उस पैसे का क्या करते हो आप? जनता के बीच में जाके खर्च करते हैं बॉन्ड के माध्यम से, क्योंकि सरकार आपकी है, बॉन्ड आपको ज्यादा मिलते हैं, तो बॉन्ड हमें तो नहीं मिलते ना, आपको ज्यादा बॉन्ड मिल रहे हैं।
देखिए, ओके ओके, सुधांशु त्रिवेदी जवाब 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 सुधांशु त्रिवेदी।
तो ये बॉन्ड लेने वाली सरकार है, ये सरकार भ्रष्टाचार है, भ्रष्टाचारियों को अपनी पार्टी में
देखिए
अरे बॉन्ड तो सबको मिले हैं, ममता दीदी को भी मिले हैं।
शामिल करती है, मंत्री बनाती है जिन पे भ्रष्टाचार का आरोप लगाती है, जिनको चक्की पीसिंग की बात करती है, फिर उनको मंत्री बनाने की बात करती है।
ओके ओके, बीआरएस को भी मिले हैं बॉन्ड तो।
इस पार्टी से क्या आशा रखोगे भाई?
ओके, जवाब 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 सुधांशु त्रिवेदी।
अरे भैया, बीजेपी को ज्यादा मिले कि नहीं मिले? क्यों मिलेंगे बीजेपी को ज्यादा, जरा बताइए क्यों मिलेंगे बीजेपी को ज्यादा?
देखिए, एक तो ये
ये सत्ता में तो इनको तो एकदम नहीं लेना चाहिए।
आईसी
बोला हम एक बॉन्ड नहीं लेंगे, हम ईमानदार पार्टी हैं, किसी का एक पैसा नहीं लेंगे, एक कंपनी से पैसा नहीं लेंगे, क्योंकि हम ईमानदार हैं, हम भ्रष्टाचार पे विश्वास नहीं करते, चंद हम इस तरह का बॉन्ड पे विश्वास नहीं करते। बोलिए ना आप, बोलिए आप। अभी बोलोगे कि नहीं कांग्रेस को इतना मिला, उनको इतना मिला, उनको इतना मिला, अभी ताली ठोक ठोक के बताएंगे, ये नहीं बताएंगे कि आपको कितना मिला।
ओके ठीक है।
क्यों लिया आपने बॉन्ड भाई, क्यों लिया आपने बॉन्ड, क्यों लिया आपने जनता का पैसा?
अरे सभी ने लिया बॉन्ड। अनुराग, आप आवेश में क्या क्या बोल रहे हैं?
नृत्य बहुत करते हैं।
अरे भाई इन्होंने क्यों लिया?
ओके,
वाह गजब है,
हम कह लिया सबने लिया, लेकिन बीजेपी को तो पाक साफ होना चाहिए ना।
अरे
ये कहते हैं हम
वाह।
पॉलिसी थी ना ये तो, आप आवेश में क्या बोल रहे हैं?
तो, हम तो राष्ट्र के लिए काम करते हैं, ये राष्ट्र के लिए काम करेंगे, लेकिन पैसा लेके, पैसा लेके अपनी पार्टी बड़ी करेंगे।
मतलब कई बार आप देखिए ये आदमी क्या चित्र विचित्र तर्क देने लगता है।
ये विचित्र बात है।
जनता तो बेचारा गरीब की गरीब है।
मतलब तृणमूल कांग्रेस की एक राज्य में सरकार है,
क्या क्यों विचित्र बात है,
एक सेकेंड, एक सेकेंड,
उन्हें 2300 करोड़ रुपए
क्यों विचित्र
सुधांशु जी की बात सुन लो
मिला
बात है?
आप।
और हमारी, अरे भाई क्या तरीका है यार बहस करने का।
फिर हमारी नहीं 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 हमारी क्यों लोगे?
एक तो आईसीए 814 से भाग गया ये आदमी, मगर आईसी 814 का भी मैं जवाब दूंगा, एक फैक्ट बताऊंगा और अब बॉन्ड का जवाब देता हूं। ये बॉन्ड की बात करने वाले लोग, इनको पैसे की क्या जरूरत है?
पहली बात तो सुधांशु जी ये बात सही क्या करो, मैं आपको सम्मान देता हूं, ये आदमी वो आदमी, ये अहम कहां से आपके अंदर आ गया भाई?
मैं तो सिर्फ एक फैक्ट रखता हूं दर्शकों के सामने। भारत के चुनाव में एकमात्र चुनाव था 2024 का चुनाव।
मैं तो आपको सम्मान देता हूं सुधांशु जी, आप बोलते हो ये आदमी,
भाई अपने अपने टर्न।
अच्छा एक सेकेंड, अनुराग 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 अनुराग, उनको अपनी बात करने का अधिकार है, वो आपकी बारी में चुप रहा है।
मतलब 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 सुनिए आप, नहीं नहीं नहीं, मैं आपको सुधांशु जी आपसे हाथ जोड़ के निवेदन है, मैं आपको सम्मान देता हूं, आप ये आदमी वो आदमी मत बोला कीजिए।
आप देखिए, आप आईसी एट वन फोर पे नहीं बोले कुछ, अब जवाब सुनिए।
आप बीजेपी का संस्कार, आप तो अच्छे
सुधांशु जी का ऑडियो खोलिए एक, एक मिनट के लिए प्लीज।
सर मुझे सुनिए सुनिए, मैं अनुराग जी मेरे मुंह से ये बात क्यों निकली मैं पीड़ा आपको बताता हूं। आईसी 814 भारत के इतिहास के सबसे दुर्दांत घटनाओं में से एक है। पहले आपने उसको कहा यह पिक्चर है, पिक्चरों की बात होती है। जब अमीश जी ने टोका तो आपने कहा नहीं नहीं पिक्चर नहीं है, पूरी बात बताऊंगा। और अगले वाक्य में आप आईसी 814 बिल्कुल भूल के और बॉन्ड पे चले गए, जिसका कि वर्तमान डिबेट से कोई मतलब नहीं था। आप पहले ये बोल रहे थे विषय पे रहना चाहिए। और बॉन्ड पे मैं कहना चाहता हूं 2400 2300 कुछ करोड़ रुपया तृणमूल कांग्रेस को मिला, जहां एक राज्य की सरकार है। हमें 6000 करोड़ मिला, हमारी केंद्र में दो बार स्पष्ट बहुमत की सरकार और 17-18 राज्यों में सरकार। कांग्रेस को 1600 करोड़ रुपए मिला, डीएमके को 800-900 करोड़ मिला। और आप ऐसा जब विचित्र तर्क देते हैं कि बाकियों ने लिया और बीजेपी को नहीं लेना चाहिए, तो मैं कहना चाहता हूं बाकियों के लिए तो एक और बात है, मैं आरोप नहीं लगा रहा हूं, एक फूड फॉर थॉट दे रहा हूं दर्शकों को। भारत का पिछला चुनाव इकलौता चुनाव है जहां सात समुंदर पार से बैठे धन कुबेर जॉर्ज सोरोस ने कहा मैंने एक बिलियन डॉलर रखा हुआ है मोदी की सरकार हटाने के लिए। वो एक बिलियन डॉलर यानी आज के समय में साढ़े आठ हजार करोड़ कहीं ना कहीं तो खर्च हुआ होगा।
और वो किसके पक्ष में खर्च हुआ होगा, ये मैं कहना चाहता हूँ, ये देश की जनता समझ सकती है अगर मोदी की सरकार हटाने के लिए होगा।
बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, फूड फॉर थॉट नहीं है, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
अब मैं एक पॉइंट और कह दूँ सर, आईसी एट वन फोर पे अमीश जी, आईसी एट वन फोर पे एक बात कह दूं अमीश जी,
वो साढ़े साढ़े आठ हजार करोड़ रुपए किसके लिए खर्च हुआ, वहां पर किसने, वहां पर किसने भ्रष्टाचार किया? जवाब सुधांशु त्रिवेदी, जवाब तीस सेकेंड, then अनुराग भदौरिया।
बस तीस सेकंड। मैं आईसी एट वन फोर पे एक बात कहना चाहता हूं, दर्शकों को पता होना चाहिए कि हमारे वर्तमान एनएसए श्री अजीत डोभाल उस समय एडिशनल डायरेक्टर आईबी थे and he was the chief negotiator in IC eight one four. जिन लोगों के आईबी के अधिकारियों से उस समय कोई भी बात हुई होगी, कुछ ने संस्मरण में भी लिखा है, आपको पता है कि जब हमारा प्लेन वहां गया था तो हम लोगों के पास पूरे एडवांस इंस्ट्रूमेंट्स थे, एक एक कॉल इंटरसेप्ट हो रही थी, उस समय अटल जी की दौर थी। वो निगोशिएटर जो हम लोगों से निगोशिएट करते थे, फिर पाकिस्तान में बात करते थे, फिर वहां से उनको इंस्ट्रक्शन मिलता था अब ये बोलो, फिर वो ये बोलते थे, और वो इंडियन एजेंसी सारा इंटरसेप्ट कर रही थी, सारी चीज सुनाई पड़ रही थी। इतना गंभीर इन्वॉल्वमेंट इस देश के अंदर जो हुआ, वो करने के बाद की घटना को कहना कि एक पिक्चर की बात है और पिक्चर बनाने वालों ने जिस ढंग से उसको डिस्टॉर्ट किया है, देश की अखंडता पर इतनी बड़ी चुनौती। और यह भी बात बताना चाहता हूं, उसके बाद जो मीटिंग हुई थी, ऑल पार्टी मीटिंग बुलाई गई थी अटल जी के समय में, सोनिया गांधी जी भी उसमें शामिल थी, उन लोगों की जो जो मांगे थी वो सब बताई गई थी और एक एक निर्णय वहां जाके हुआ था। जसवंत सिंह जी को इसलिए नहीं भेजा गया था कि वो कोई मसूद अजहर को ले जा रहे थे, वो इसलिए भेजा गया था कि तालिबान की गवर्नमेंट को हम रिकॉग्नाइज नहीं करते थे। यह बात हुई कि अगर ऑन the spot उन्होंने कोई अपनी डिमांड बदली तो हमारे लोग क्या करेंगे, वहां कार्रवाई करेंगे या मांग मानेंगे या वापस आ जाएंगे। यह निर्णय अधिकारी नहीं ले सकते थे। इसके लिए कोई इतना बड़ा नेता होना चाहिए जो प्राइम मिनिस्टर के द्वारा अधिकृत हो और उतना सीनियर नेता हो। यह पॉलिटिकल डिसीजन था। इसलिए मैंने आज ये बात कहने की कोशिश की है कितनी गंभीर और संवेदनशील घटना थी और इसको लेकर जो लोग राजनीति करते हैं उन्हें समझना
नहीं, बड़ी गंभीर मामला है। आईसी एट वन फोर का जो हाईजैक था, दुनिया में इतना इतना कठिन हाईजैक नहीं हुआ, और जो कंधार लेके गए इसमें कोई दोराय नहीं है।
जवाब जवाब जवाब
और अब, मतलब वाकई आ, बहुत ही बहुत बहुत बड़ा हाईजैक था, इसमें कोई दोराय नहीं है।
जवाब जवाब जवाब।
लेकिन, लेकिन अनुराग भदौरिया, आपने, आपने दो चीजों की बात करी। आपने बोला नवाब सिंह यादव तो विषय नहीं है आपके लिए, उसका डीएनए मैच कर गया वो विषय नहीं है। आप कह रहे हैं बॉन्ड किसी को नहीं लेना चाहिए। जवाब अनुराग भदौरिया, अब आपके पचास सेकंड है, fifty second doctor Bhadauria, then Rohit Agarwal.
देखिए देखिए, हाँ, मुझे बोलने का मौका दे। एक इन्होंने आईसी वन एट फोर के बारे में बात की, पिक्चर कौन सी है मैंने अभी नहीं देखी, लेकिन मुझे अब याद आ गया कंधार की बात। ये बताइए कंधार उसको लेके लेके जाने वाले कौन थे? अजहर महमूद, आ, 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 उसका नाम था आ, आ, मसूद अजहर को ले जाने वाले कौन थे?
Masood Azhar,
मसूद अजहर को ले जाने वाले कौन थे? भारतीय जनता पार्टी के सर। काजू पिस्ता खिला के आप ले गए थे ना कंधार, क्यों ले गए थे आप? क्यों ले गए थे आप? मैं आपसे पूछना चाहता हूं, एक आतंकवादी को उसको घर तक छोड़ने गए थे आप, और यहां पे लंबी लंबी बातें बना रहे हैं आप।
चाहिए। बता तो दिया, सुना ही नहीं।
लंबी लंबी बातें मत बनाइए। आपकी फेलियर की वजह से वो यहां से आप उसको घर तक छोड़ने गए थे और लंबे, और उसमें आप सीना चौड़ा करने करके आप अपने बाबी लूटना चाहते हैं।
एक बात। दूसरी बात, जहाँ तक आपने की कन्नौज की घटना की बात, अरे कन्नौज में बार बार कह रहा हूँ, जो दरिंदा होगा दरिंदगी करेगा, कड़ी से कड़ी सजा मिलेगी, लेकिन उत्तर प्रदेश में सरकार भारतीय जनता पार्टी के क्यों बच्चों के साथ अन्याय होगा?
जो नहीं दरिंदा दरिंदा नवाब सिंह यादव है, वहाँ का दरिंदा नवाब सिंह यादव है, जो होगा नहीं है।
मैं बिल्कुल सजा मिलेगी, बिल्कुल सजा मिलेगी, बिल्कुल सजा मिलेगी, चाहे वो नवाब सिंह यादव हो चाहे कोई भी हो। लेकिन भारतीय जनता पार्टी बताए कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार में महिलाओं पर अत्याचार क्यों बढ़ रहा है, कि सरकार में बच्चियाँ सुरक्षित क्यों नहीं है, क्यों नहीं है इस सरकार में बच्चियाँ सुरक्षित, क्यों बच्चियाँ वहां पेड़ पर लटकी पाई जाती हैं, क्यों बच्चियों के साथ अन्याय हो रहा है, क्यों
Rohit Agarwal Rohit Agarwal Rohit Agarwal Rohit Agarwal wants to respond Rohit Agarwal wants to respond Rohit Agarwal Rohit Agarwal Rohit Agarwal Rohit Agarwal Rohit Agarwal Rohit Agarwal,
अमीश जी,
बच्चियां जब
क्यों ले रहे हो बॉन्ड?
स्थिति बिल्कुल
अपने कॉलेज जाती है उनको छोड़ा
बंद करो बॉन्ड लेना।
साफ हो चुकी है, आईने की तरह साफ हो चुकी है स्थिति।
जा रहा है और बीजेपी IT cell के लोग पाए जाते हैं, क्यों बच्चियों के साथ अन्याय हो रहा है?
एक मिनट अनुराग भदौरिया, क्यों इतना चिल्ला रहे हो?
सवाल ये है।
एक रेपिस्ट को बचाने के लिए इतना क्यों चिल्ला रहे हो? एक रेपिस्ट को बचाने के लिए इतना क्यों चिल्ला रहे हो अनुराग भदौरिया?
कौन से रेपिस्ट को बचा रहा है भैया?
एक बच्ची के साथ उसने दुराचार किया है, ठीक है वो समाजवादी पार्टी का कार्यकर्ता है, तो एक बच्ची बच्ची को बच्ची के लिए भी तो बोलो ना, बच्ची के लिए ये गुस्सा दिखाओ, ये गुस्सा रेपिस्ट के लिए मत दिखाओ।
बीजेपी, बीजेपी, बीजेपी कौन बचा रहा है? अच्छा आरएलडी बचा रही है क्या? कौन आरएलडी बोल रही है क्या? अच्छा आरएलडी बचा रही है क्या? अरे शर्म करो, शर्म करो, थोड़ी शर्म करो।
पूरे डिबेट में अनुराग भदौरिया ने एक शब्द आम आदमी पार्टी पे नहीं बोला, पूरे डिबेट में एक शब्द इन्होंने कांधार की हाईजैकिंग पे नहीं बोला, और पूरे डिबेट में सिर्फ हा हा हल्लो करने से काम नहीं चलेगा।
अरे आपको याद है, आपको यहाँ हाथरस की घटना याद है? आपके नेता हम लोग के साथ थे, मुझे भी लाठी पड़ी थी उस दलित बेटी के लिए न्याय दिलाने के लिए,
ये
अरे स्थिति
आपके नेता को भी लाठी पड़ी
क्या तरीका अनुराग?
बिल्कुल साफ है, ये आम आदमी
अनुराग रोहित तो नहीं
थी और आप भूल गए।
पार्टी वालों को तो मैं भैया
बीच में बोले आपके, वो
वही सरकार जो
प्रणाम करता हूं, ये
तीस मिनट वेट कर रहे थे
आपको लाठी मार रही थी
कैसे
अपनी टर्न का।
वही
आते हैं, ये
अनुराग अनुराग,
सरकार की झोली में जाके बैठ गए।
डिबेट में कैसे आते हैं?
हमें बता रहे हो, हमें बता रहे हो।
अरे किस तरीके से अनुराग भदौरिया एक रेपिस्ट को बचाने के लिए इतना इतनी गर्मी दिखा रहे हो, एक रेपिस्ट को बचाने के लिए इतना गुस्सा दिखा रहे हो अनुराग भदौरिया, शर्म आनी चाहिए आपको।
ओ मेरी सरकार है क्या?
एक बच्ची के साथ बलात्कार हुआ है, कम से कम एक बच्ची के साथ तो खड़े हो, अरे देश की बेटी के साथ तो खड़े हो अनुराग भदौरिया।
बचा कौन रहा है? बीजेपी। सरकार किसकी? बीजेपी की। और बचा हम रहे हैं। वाह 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 वाह, क्या बात कर रहे हो, सरकार बीजेपी की।
अगर मेट पीट रही है, अगर मेट पीट रही है तो देश की बच्ची के लिए पीटो, परंतु एक रेपिस्ट के लिए मत पीटो, एक रेपिस्ट को बचाने के लिए मत पीटो।
हम तो मांग करते हैं महिलाओं के साथ जो अन्याय करता है उसे कड़ी से कड़ी सजा मिले। और ये कैसी बातें कर रहे हैं भाई?
क्या हुआ अयोध्या में? कौन था मोहित खान?
हाँ, अरे भैया हम तो दस केस गिना रहे हैं सारे।
कौन था मोहित खान? अरे अनुराग भदौरिया नौटंकी बंद करो, ये नौटंकी बंद करो, ये नौटंकी बंद करो।
अरे भैया सरकार है किसकी?
देश की जनता देख रही है कि रेपिस्ट को बचाने वाला कौन है।
सरकार किसकी है? सवाल बताओ, सरकार किसकी है?
समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता यहाँ पे एक रेपिस्ट के लिए यहाँ पे कितनी नौटंकी कर रहे हैं, ये आज देश की जनता देख रही है।
सरकार किसकी है? और जिसकी सरकार हो ज़िम्मेदारी से कैसे भागेगी बताइए जरा। सरकार ज़िम्मेदारी से नहीं भाग सकती है।
ये चरित्र है इनके राष्ट्रीय अध्यक्ष कहा करते थे बच्चे हैं, बच्चों से गलती हो जाती है, लड़के हैं, लड़कों से गलती हो
सरकार को तो पकड़ना पड़ेगा। सरकार को तो सुन लीजिए, फर्रुखाबाद में भी बेटियाँ, दो बेटियाँ झूली पाई गई थी जन्माष्टमी के दिन।
एक सेकेंड
ये आपके सरकार में हो
जाती है।
एक सेकेंड,
अरे
रहा है,
देखिए
कुछ तो
बेटियाँ पेड़ों से
देखिए,
शर्म करो, कुछ
लटकी पाई जाएँगी,
जिस तरह की हल्की डिबेट
तो शर्म करो अनुराग
ये आपके सरकार
हो रही है,
भदौरिया।
में है।
मेट पीटनी है तो बिटिया के लिए पीटो, उस बिटिया के लिए पीटो जिसके साथ तुम्हारे नेता ने अत्याचार।
अगर हम नवाब सिंह यादव पर आप लोग चर्चा कर रहे हैं, जिस तरह से मुस्कुरा के चर्चा हो रही है, मैं अनुराग अनुराग, मैं उसके पक्ष में नहीं हूँ। मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है, चाहे कलकत्ता की बेटी हो, चाहे उत्तर प्रदेश की बेटी हो, चाहे झारखंड की बच्ची हो, कहीं पूरे देश में कहीं किसी भी, चाहे चाहे महाराष्ट्र की बच्ची हो, कम से कम हम मतलब महिलाओं के साथ जो हो रहा है उसके ऊपर मुस्कुराए तो ना, कम से कम कम से कम थोड़ी तो हम शिष्टाचार उस उस चर्चा के अंदर रखें। रोहित, आपके, आपने अपनी बात को रखा और मैं माफी चाहता हूं, आपके पास लेट आया मैं और लगातार अनुराग बोल रहे थे, तीस सेकंड आपके पास है, मेक your point.
देखिए अमीश जी, एक स्थिति बिल्कुल साफ हो गई। हमने शुरुआत की थी डिबेट की आम आदमी पार्टी के भ्रष्टाचार से, जिसके राष्ट्रीय अध्यक्ष जेल के अंदर हैं और दिल्ली की जनता त्राहिमाम कर रही है। उनके सहयोगी अनुराग भदौरिया डिबेट में आए, एक शब्द नहीं बोल पाए आम आदमी पार्टी को डिफेंड करने के लिए। साफ दिखाई पड़ता है कि वो भी समझते हैं कि आम आदमी पार्टी किस तरीके से भ्रष्टाचार में लिप्त है, कहीं वो दुराचार में लिप्त है।
लेकिन रोहित जी, बेल तो मिल रही है ना, बेल तो मिली है ना, मनीष सिसोदिया को बेल मिल गई है, संजय सिंह को बेल मिल गई है।
इनकी शुरुआत हुई थी राशन कार्ड बनाने से लेके। और नहीं देखिए, बेल, बेल तो हक है, बेल तो, बेल तो संविधान के अंदर हक है आपका, और बेल मिलने का मतलब ये नहीं होता है कि आप बा-, बाइज्जत बरी हो गए। एक भी नेता इनका बे-, बाइज्जत बरी एक भी आरोप के अंदर नहीं हुआ है, और इनके यहाँ तो भ्रष्टाचार ऊपर से शुरू होता है। राष्ट्रीय अध्यक्ष जेल में है, इनका, अ, मैन इन सेकेंड जेल में संजय, संजय सिंह, संजय सिंह को कंडीशनल बेल मिली और डेली कंडीशन तोड़ने का काम कर रहे हैं। उनको क्लियर कहा गया है कि इस केस के अंदर आप बात नहीं करेंगे, परंतु उसके बावजूद भ्रष्टाचार के अंदर संजय सिंह इनके गए, महिला उत्पीड़न के अंदर इनके नेता गए।
ठीक है, ठीक है, मैं मैं रुक करता हूं, मैं रुक करता हूं। मे, मे, मेरे विभव कुमार को भी बेल बेल मिली है। जी जी जी, ओके, प्रियंका, प्रियंका आरएलडी को आपका जवाब।
नहीं, बेल, बेल तो आपका संवैधानिक राइट है ना।
देखिए,
बेल मिलने का मतलब ये तो नहीं होता है कि आप बाइज्जत बरी हो गए, आप पाक साफ हैं, ये तो नहीं होता है ना।
नहीं बिल्कुल नहीं, आपकी आपकी बात आपकी बात वैलिड है, लेकिन let
बिल्कुल क्लियर है कि आपके सारे मुकदमे
नहीं
let
चल रहे हैं।
नहीं नहीं
Priyanka reply.
और
Priyanka ji,
नहीं नहीं, आ, आ, आरएलडी जी के, आरएलडी के प्रवक्ता जी को खाली इतना उन, उनको बृजभूषण साफ लगते हैं, उनको अजीत पवार साफ लगते हैं, उनको छगन भुजबल साफ लगते हैं, वो अलग, उनकी आइडियोलॉजी अलग है हमसे।
बृजभूषण शरण सिंह का टिकट कट गया, बृजभूषण शरण सिंह के पास कोई पद नहीं है।
हमारे केस में मैं दोबारा इस बात को पूरी, सर बीच में, सर बीच में नहीं, सर बीच में नहीं, सर
आपके, आपके मुख्यमंत्री इस्तीफा नहीं दे पा रहे मैडम, आपके
रोहित रोहित जी,
आप बेटे बेटे को
मुख्यमंत्री कुर्सी
प्रियंका जी बीच में नहीं
दे दिया।
से इतना प्रेम करते हैं कि वो
बोली। रोहित जी, प्रियंका जी,
अच्छा अच्छा अच्छा,
इस्तीफा नहीं दे पा रहे।
रोहित, प्रियंका
रोहित जी सुनिए ना,
दिल्ली की जनता
बीच में नहीं बोली।
रोहित
रोहित
त्राहिमाम कर रही है
जी, रोहित
ऑडियो डाउन, प्रियंका
और आपके
जी
की बारी है।
मुख्यमंत्री।
आपको अजीत पवार मुबारक, आपको अजीत पवार मुबारक, आपको बृजभूषण मुबारक, आपको छगन भुजबल मुबारक। हमारे नेता कट्टर ईमानदार थे, हैं और रहेंगे। मैं ये बात दोबारा से कहूंगी कि पीएमएलए में रेगुलर बेल मतलब अक्विटल ही होता है। सुधांशु जी ने आपको मर्डर और रेप से कंपेयर कर दिया, जिनमें इनके लोग तो बरी होके इनके साथ बरी क्या, उनके ऊपर तो इन्वेस्टिगेशन हुई, उनके साथ घूमते रहते हैं। ये सेम नहीं होते सर कि पीएमएलए में 2018 में जो भाजपा ने संशोधन किए एक मनी बिल के द्वारा, उसमें अनकॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन जो सुप्रीम कोर्ट ने, नहीं नहीं खत्म करने दीजिए।
जी जी, बड़ी खबर आ रही है। जातिगत जनगणना पर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सुनील अंबेकर ने बड़ा बयान दिया है कि जातिगत जनगणना हो, होनी चाहिए, लेकिन इसका राजनीतिक इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। यह बड़ा सेंसिटिव विषय है, यह बड़ा सेंसिटिव विषय है। जातीय जनगणना एक संवेदनशील मुद्दा है, यह बोला है आरएसएस ने, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने। चुनावी फायदे के लिए इसका इस्तेमाल ना हो, यानी जातिगत जनगणना तो हो लेकिन उसका इस्तेमाल लोगों की वेलफेयर के लिए किया जाए, पॉलिटिकल फायदे के लिए नहीं किया जाए। अनुराग भदौरिया, आपका पहला रिएक्शन इसके ऊपर, थर्टी सेकेंड्स।
देखिए, जो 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 समाजवादी जिस बात को कह रही थी कि हम जो जाति जनगणना चाहते हैं वो कल्याणकारी नीतियों के लिए चाहते हैं, वही भारतीय जनता पार्टी, वही आरएसएस ने अब बोला भाई हम तो चाहते हैं ना कि जो समाज के अंदर में दलित हैं, पिछड़े हैं, जो यहाँ एसटी ओबीसी हैं, वो कौन किस संख्या में अगड़े पिछड़े, सभी की संख्या पता चल जाए।
लेकिन आरएसएस ने तो यह भी कहा कि इसका फायदा चुनावी, इसका काम चुनावी फायदा और नुकसान के लिए ना हो।
जब आपको पता चलेगा किसकी कितनी संख्या तो आपकी आर्थिक स्थिति भी पता चलेगी।
सुधांशु त्रिवेदी।
नहीं, पूरी बात हो जाए फिर मैं जवाब दे रहा हूँ। तो जब नहीं सुनिए, मेरी पूरी बात हो जाए, बात ही नहीं हो पाई तो क्या सुधांशु जी जवाब देंगे?
जी
जब बात तो सुन लो जो मैंने मैंने कहा कि चुनावी फायदा के लिए तो बीजेपी करती है, बीजेपी मंच से अपनी जात गिनाने लगती है जब चुनाव का वक्त आता है।
जी,
हम तो नहीं गिनाते ना जात मंच पे खड़े होके, हम तो कहते हैं हम सामाजिक न्याय की बात कर रहे हैं, हम कह रहे हैं एस टी ओबीसी की संख्या पता चले, सभी की जातियों की संख्या पता चले, उसके हिसाब से हम उनके साथ न्याय कर पाएंगे। उनके क्या जरूरत है, उनको उनकी आर्थिक स्थिति कैसी है, उन आ, सामाजिक स्तर कैसा है, शैक्षिक स्थिति कैसी है, हमें पता चल जाएगा, हम उसकी मदद कर पाएंगे।
आप समा, सामाजिक न्याय कर रहे हैं तो समाजवादी पार्टी सामाजिक न्याय कर रही है, ओके। लेकिन विनय विनय कटियार, उमा भारती, इसके साथ साथ कल्याण सिंह, बीजेपी सामाजिक न्याय नहीं कर रही थी, तो आप बीजेपी वालों को जाति बताने की जरूरत क्यों पड़ गई सुधांशु त्रिवेदी?
बिल्कुल।
ये पुराने नेता हैं आपके,
देखिए, बहुत स्पष्ट है जो संघ ने कहा है, संघ ने कहा उसका मंतव्य यह है कि जातियों की, जाति एक यथार्थ है भारतीय समाज, जातियों की पहचान और उसमें जो बहुत पिछड़े रह गए हैं उनका स्थान, ये एक अलग विषय है, और जातियों में घमासान एक दूसरा विषय है। जैसा भी आपने बोला तो मैं तो याद दिलाना चाहता हूं, जब मंडल वगैरह का विषय ही नहीं आया था उस समय से कल्याण सिंह जी 1984 में भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बने थे, विनय कटियार जी 1986 में बजरंग दल के प्रमुख बने थे, उमा भारती जी 1989 में सांसद हो गई थी और आज भी साक्षी महाराज सांसद हैं। हम ये बात को जातियों को लड़ाने के लिए नहीं कहते, सबको सम्मान, सबको स्थान और सबको साथ में लेके। दोनों में अंतर है, एक है समरसता का भाव, जैसे डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ने किताब लिखी, मैं मैं बता रहा हूं आपको,
लेकिन समाजवादी पार्टी कह रही है कि सामाजिक न्याय हम कर रहे हैं।
हमने अयोध्या में हमने अयोध्या में जनरल सीट पे दलित दलित कैंडिडेट दिया, प्रभु राम ने उनको आशीर्वाद दिया।
जवाब दे रहा हूं, बाबा साहब अंबेडकर ने किताब लिखी एनिलेशन ऑफ कास्ट। हाँ, मैं जवाब दे रहा हूं, वो उसका भी याद दिलाता हूं आपको।
भाई जनरल सीट थी ना अयोध्या में, तो हमने अयोध्या में जनरल सीट पे दलित कैंडिडेट दिया और प्रभु राम ने आशीर्वाद दिया, तो सामाजिक न्याय की बात हम कर रहे हैं।
बाबा साहब अंबेडकर ने किताब लिखी एनिलेशन ऑफ कास्ट। ये लोग क्या चाहते हैं? ये चाहते हैं रेजिमेंटेशन ऑफ कास्ट, कि आपस में लड़ाई हो। और जो कुछ इन्होंने किया तो याद दिलाना चाहता हूं, दलितों का रिजर्वेशन इन प्रमोशन किसने खत्म किया था? सपा की सरकार ने उत्तर प्रदेश में। हजारों दलित अधिकारियों और कर्मचारियों को डिमोट किसने किया था?
जवाब
सपा की सरकार ने। यदि दलित मुख्यमंत्री, जो भारत की पहली एब्सोल्यूट मेजॉरिटी वाली दलित मुख्यमंत्री जब राजनीति की शुरुआत कर रही थी, मायावती पे प्राणघातक हमला किसने किया? सपा की सरकार ने। और अभी मायावती जी का कुछ दिन पहले बयान है कि 95 में हमको वो नहीं किया था। और जाति सूचक शब्दों के साथ, और इनका जातिगत जनगणना यह है, इनके सांसदों गणना कर लीजिए, मतलब अखिलेश भैया, डिंपल भाभी और भाभी जी के तीन देवर, यह है इनकी जातिगत गणना।
ठीक ठीक,
और आज तक यादव जाति में भी एक व्यक्ति नहीं मिला जिसे
हाँ गिन लीजिए, गिन लीजिए, गिनिए गिनिए, सैंतीस सांसदों गिनिए,
अनुराग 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 अनुराग, आप एक परिवार के बाहर नहीं निकल रख, सकते, आप सिर्फ यादव परिवार का विकास कर रहे हैं, बीजेपी का आरोप।
राष्ट्रीय अध्यक्ष या मुख्यमंत्री बनाया।
सैंतीस अच्छा सैंतीस सीटों में, सैंतीस सीटों में कितने परिवार के लोग हैं? जनता ने आशीर्वाद दिया पहली बात तो इनसे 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 मैं एक सवाल कर लूं, लोकतंत्र में जनता चुनती है। आप तो पढ़े लिखे आदमी, आप कहां से बीजेपी में हैं, इसीलिए शायद आप अनपढ़ जैसी बात कर रहे हैं। भाई जनता आशीर्वाद देती है, किसी के सिग्नेचर से नहीं होता है। जनता चुनती है, जनता ने आशीर्वाद दिया है, तो आप लोकतंत्र का अपमान कर रहे हैं, संविधान का अपमान कर रहे हैं। मैंने मैंने एक चुने हुए सांसद को बोल रहे हो कि परिवारवाद से आ गया, मतलब सिग्नेचर दे दिया क्या?
ठीक है, ठीक है, जवाब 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 सुधांशु जवाब, सुधांशु सुधांशु दस सेकंड में जवाब, then Priyanka Kakkar, then Priyanka Kakkar, Sudhanshu ten second.
भाई जनता ने दो दो लाख डेढ़ लाख वोट से जिताया है, इसलिए आप ये नहीं कह सकते आप।
एक ही लाइन में देखिए, आपकी बात को मैं पूरी तरीके से सिरे से नकारता हूं। 2012 में अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री बने, अखिलेश यादव प्रोजेक्टेड नहीं थे, मुलायम सिंह प्रोजेक्टेड थे। मुलायम सिंह को मुख्यमंत्री बनना था, उन्होंने सीधे अपने परिवार को दे दिया।
अरे
1989 में पहली बार मुख्यमंत्री बने मुलायम सिंह जी, मुलायम सिंह जी प्रोजेक्टेड नहीं थे, चौधरी अजीत सिंह को मुख्यमंत्री बनना था।
जवाब जवाब
वीपी सिंह के साथ मिलकर, चूंकि चौधरी अजीत सिंह चरण सिंह जी के बेटे थे, वो बहुत बड़ा स्टेचर हो जाता, वीपी सिंह को चैलेंज हो जाता, इसलिए उन्होंने मुलायम सिंह को बनवाया था।
जवाब, दो सेकंड का,
तो ना मुलायम सिंह प्रोजेक्ट होकर बने थे जनता के निर्णय से, ना अखिलेश
दो सेकंड का।
ठीक है, ठीक है, ये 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 पॉइंट, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
यादव बने जनता के निर्णय
ओके ओके, जवाब जवाब आ, मैं सीधा लेता हूं, मैं सीधा लेता हूं प्रियंका कक्कड़ को। प्रियंका कक्कड़, आरएसएस ने तो जातिगत जनगणना पे बोला, आपका रिएक्शन इसके ऊपर 15 सेकंड्स।
देखिए देखिए, शायद वो भूल गए। नहीं नहीं, दो सेकंड दो सेकंड दो सेकंड दो सेकंड, ज्यादा नहीं, दो सेकंड, दो सेकंड जवाब ले लीजिए।
प्रियंका जी।
नहीं, दो सेकंड ले लीजिए।
देखिए, मुझे लगता है कि 2011 से हमारा सेंसस वैसे ही पेंडिंग है, तो अब जो 2000 अब ये करा दें, उसके बाद उसमें जाति जनगणना भी करा ले, उसके बाद उसके बाद विमेन वो रिजर्वेशन भी इंप्लीमेंट हो जाएगा डीलिमिटेशन के बाद।
मैं इनसे कहना।
कराना तो शुरू करें, ये चर्चा ही करे जा रहे हैं, इन्होंने तो नॉर्मल सेंसस ही नहीं कराया 2011।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, वो तो आप सेंसस तो होना ही है। तो टक्कर के मंडे एडिशन में वक्त है एक अंतराल का, लेकिन अंतराल के उस पार एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आपका इंतजार कर रही है। Welcome back viewers, आप देख रहे हैं CNBC Awaaz पे टक्कर का मंडे एडिशन। आज बात होगी उस वेब सीरीज की जिसको लेकर सोशल मीडिया पे जबरदस्त गुस्सा देखने को मिल रहा है। मैं बात कर रहा हूं कंधार हाईजैक पर बनी एक वेब सीरीज की जिसका नाम है आईसी 814। ये वेब सीरीज दिसंबर 1999 में इंडियन एयरलाइंस की फ्लाइट आईसी 814 की हाईजैकिंग पर आधारित है। अब विवाद क्या है वो समझिए। केंद्रीय गृह मंत्रालय के मुताबिक जिन आतंकवादियों ने आईसी 814 को हाईजैक किया था उनके नाम थे इब्राहिम अथर, शाहिद अख्तर, सनी अहमद, काजी, मिस्त्री जहूर इब्राहिम और शाकिर। ये सभी पाकिस्तान के आतंकी संगठन हरकत उल मुजाहिदीन से जुड़े थे। लेकिन वेब सीरीज आईसी 814 में दो हाईजैकर्स के नाम हिंदू रखे गए और ये नाम क्या है? शंकर और भोला। यानी असल में आईसी 814 को हाईजैक करने वाले सभी आतंकी मुस्लिम थे, लेकिन वेब सीरीज में दो आतंकियों के नाम हिंदू दिखाए गए, जिसको लेकर सोशल मीडिया में जबरदस्त आक्रोश है, गुस्सा है।
अनुभव सिन्हा नाम का एक कोई डायरेक्टर है, इस वेब सीरीज को उसने डायरेक्ट किया है। इस वेब सीरीज में तथ्यों के साथ जानबूझकर छेड़छाड़ करने का आरोप लगाए जा रहे हैं। कुछ लोग तो जानबूझकर धार्मिक भावनाएं भड़काने तक का आरोप लगा रहे हैं, क्योंकि नाम शंकर और भोला है। इस पूरे विवाद में मोदी सरकार ने एक बड़ा एक्शन लिया है। आईएनबी मिनिस्ट्री ने नेटफ्लिक्स इंडिया के कंटेंट हेड को सम्मन भेजकर तलब कर लिया है, जो जायज भी है। काठमांडू से नई दिल्ली जा रही इंडियन एयरलाइंस की फ्लाइट आईसी 814 को 24 दिसंबर 1999 को उड़ान भरने के कुछ ही समय बाद हाईजैक कर लिया गया था और यह सबसे ज्यादा दिनों तक चलने वाला हाईजैकिंग कांड में से एक है। और अब इस मुद्दे पर बनी वेब सीरीज विवादों में है। पिछले कुछ वक्त में ऐसी कई फिल्में आई हैं जिसमें भारतीय संस्कृति के साथ खिलवाड़ करने के आरोप लगे हैं। पीके, काली, ओ my God, ऐसी फिल्में हैं जो विवादों में रही हैं। सवाल यह है कि आखिर फिल्मों और वेब सीरीज में हिंदू रीति रिवाज, भारतीय संस्कृति क्यों निशाने पे हो जाते हैं? क्या जानबूझकर भारतीय संस्कृति के प्रतीकों और मान्यताओं को निशाना बनाया जाता है, एक प्रोपेगेंडा चलाया जाता है और इस प्रोपेगेंडा के पीछे एक बड़ी रणनीति होती है ताकि हम हमारी सांस्कृतिक विरासत का कोई अपमान करे, बार-बार करे और उसको कुछ ना कहा जाए। लेकिन क्या वक्त आ गया है कि ऐसे लोगों को आईना दिखाने का और इसको बहुत गंभीरता से लेने का? क्यों अक्सर जो पंडित होता है, जो विलेन होता है, वो गुड्डू पंडित के नाम से आ जाता है? क्यों? सवाल यही है और ये सवाल बहुत कौंधने वाले सवाल है और देश इनके जवाब जानना चाहता है जी। देश, ये देश बदल चुका है और इस देश को सवाल पूछने भी चाहिए जो जायज है। तो फिलहाल CNBC Awaaz के टक्कर के सोमवार एडिशन में, मंडे एडिशन में इतना ही। आप सबको मेरा नमस्कार, गुड नाइट।